Hey guys, back with Hydra esports update video. So guys, team Hydra की overall rank in BMPS week 2 is 7th with 69 points and overall total points बनते हैं 177। एंड गाइस, अगर 200 पॉइंट्स भी कट ऑफ निकलता है तो hydra को चाहिए only 30 to 40 points in next week, जो कि इजीली निकल जाएंगे and team Hydra will qualify for BMPS LAN. इस बात पर तो एक लाइक बनता है गाइस। एंड गाइस, जो लोग बोलते थे कि HYDRA ESPORTS में कुछ नहीं कर पाएंगी, तो उसी का रिप्लाई ऋषभ ने दिया है। देखिए उन्होंने क्या कहा।
पहला गेम I know कि थोड़ा सा हगास हो गया, मतलब थोड़ा सा एफ हो गया, बट हमने एक स्क्वाड वाइप की। फिर क्या हुआ कि ब्रिज से जोन जाने में थोड़ा सा फकेड़ी हो गई गाइस, क्योंकि कुछ टीम ब्रिज पे ही बैठी थी जैसा कि आपने देखा, और थोड़ा सा जोन मिलने में लेट हो गया। जोन में पहले रोटेट करना था, बट थोड़ा सा फक हो गया क्योंकि जोन के बाहर फाइट लेना पड़ गया। जो जो शक करते थे गाइस मेरे पे और hydra पे, उनके लिए एक बढ़िया स्लैप है गाइस ये टूर्नामेंट। बस हमें वो रिदम नहीं खोना है एंड फुल मोटिवेटेड रहना है। मैं तो दिन भर पीछे पड़ा रहता हूँ। हमारे लौंडे अच्छा भी खेल रहे हैं गाइस, अभी और बेटर खेलेंगे जब वो बूट कैंप पे रह के खेलेंगे गाइस, जिसका मैं आपको प्रॉमिस देता हूँ। और अच्छा खेलेगी hydra और ऊपर जाएंगे हम सब मिलके, एंड आपको और प्राउड फील होगा और मज़ा आएगा गेम्स देखने में। अभी समझ जाओ, मैं आपको बता रहा हूँ, अभी खेल रहे हैं 60% पोटेंशियल पे, 40% पोटेंशियल अभी भी कम है, 60% पे ही खेल रहे हैं अभी हम लोग अपना, क्योंकि मैं देख रहा हूँ इनको बहुत टाइम से, मुझे पता है। मौली अपने ऊपर खुद ही किया स्प्रे गॉड ने, हाँ खुद ही किया उसने भाई, क्योंकि उसके वो जोन जाने का कोई ऑप्शन नहीं था, ऊपर से प्री फायर आ रहा था, ऊपर वाले को किल देने से अच्छा उसने खुद को मौली मार दी।
तो गाइस, चलते हैं सीधा मैच की तरफ, जिसमें आपको ड्यूरा का 1v3, spray God का OP spray and team Hydra की जबरदस्त 4v4 fight देखने को मिलेगी।
है वो भी दूसरे छोर से आता हुआ ड्रीम्स को स्पॉट किया गया है, आसानी से स्टार बॉय उनको नॉक भी कर देंगे। क्लियो शायद उन्होंने भी देख लिया कि हाँ अब सामने से कोई और भी टीम आने वाली है। और मिनी मैप में देखिए कि 4 के 4 खिलाड़ी आपको दिखाई देंगे। सांगवान इसी बीच उन्होंने स्टार बॉय को नॉक किया। क्लियो थोड़ा ज्यादा ओपन में आने की कोशिश कर रहे थे, सांगवान उनको भी डाउन किया जाएगा स्प्रे गॉड के द्वारा। और अब क्लियो बचते हैं एक आखिरी खिलाड़ी। देखना यह है कि क्या किसी नुकसान में टीम hydra को वो डाल सकते हैं या फिर बिना फिनिश के ही यहां से जाना पड़ेगा। स्पर्श एक और ग्रेनेड के साथ, ड्रीम्स अभी भी डाउन है, स्मोक करके उनको बुलाने की कोशिश की गई पर स्पर्श का एक शानदार ग्रेनेड, आप ये कह सकते हैं कि जैसे उन्हें पता हो कि वो खिलाड़ी कहां तक पहुंचा।
वाओ, प्रेडिक्शन थी उनकी स्मोक के अंदर, स्मोक किया इसलिए गया था ताकि वो नॉक प्लेयर आ सके और वहां पे उन्होंने खत्म किया। सांगवान वो भी खत्म हो जाएंगे। एक नॉक निकाला था सांगवान ने, बट जिस एरिया में सांगवान गए थे दूसरी तरफ से प्लेयर आए, सामने यहाँ पे पकड़े गए, दोनों तरफ से आक्रमण हुआ। और क्लियो यार, चाहे प्लेयर कितना भी अच्छा हो ना, अगर ऐसी विंडगॉड को देखिए जो बहुत दूर थे, फंस चुके थे, वो अचानक से आए जोन के अंदर, ग्लोबल ईस्पोर्ट्स को खत्म किया। उसके बाद एक शानदार एलिमिनेशन भी उनकी तरफ से देखने को मिला। टीम hydra वो भी 7 फ्लैग्स निकाल चुके हैं और इस बार डुओरा है जो सबसे ज्यादा 4 फ्लैग्स के साथ इस टीम में, और उनके पास अभी भी जोन का एडवांटेज। ओपी ने कोशिश करी डायरेक्ट पुश करने की, वो कामयाब हो नहीं पाए इस बैटल के अंदर, बट ब्लड रोज ईस्पोर्ट्स केवल 3 प्लेयर्स के साथ आए थे इस मैच के अंदर। आप टॉप 7 में अपने आप को पाएंगे।
आर्यन इसी बीच उनको भी नॉक किया गया। फाइनल बॉस आखिरी खिलाड़ी बचे हुए अपनी टीम से। एक खिलाड़ी को hydra ने पीछे हील बैटल करने के लिए छोड़ा हुआ था, चलिए उन्होंने समाप्त किया। इसी के साथ फाइनल बॉस समाप्त। ओपी की स्क्वाड एकमात्र फिनिश के साथ पांचवें स्थान पे बाहर hydra. मुझे लगता है उन्होंने अपना काम कर दिया है। 11 फिनिशेस निकाले गए, टॉप 3 में अपनी टीम को लेकर आ गए। इन सब के बीच में तारीफ बनती है स्पीरो विंड गॉड की, जिस तरीके से उन्होंने खेला है, वो रोटेशन उन्होंने दिखाई है, टॉप 3 तक अपनी टीम को लेकर आए।
जी
स्पर्श उनको भी डाउन किया जाएगा रीपर के द्वारा, और एक और hydra का खिलाड़ी डुओरा उनको भी डैमेज बहुत ज्यादा दिया गया रेक्स के द्वारा, वो भी डाउन होते हुए दिखाई देंगे। hydra दो और खिलाड़ियों के साथ। सर्कल का आप शिफ्ट तो देखिए, विंड गॉड कहीं जाने की जरूरत नहीं। अगर इस मुकाबले में ये टीम चिकन लेकर जाती है और फिनिशेस कहीं 8 तक भी वो पहुंचा पाए, बहुत सारे अंक बोनस के शायद उनको मिल सकते हैं।
हाँ, मैक्स तो नहीं रुक रहे, अभी भी उनकी तरफ से वो स्प्रेस किए जा रहे हैं, डैमेज वो दे रहे हैं, नॉक्स वो निकाल रहे हैं, बट क्या फिनिशेस वो कंफर्म कर पाएंगे? उस पर ही सारा दारोमदार आता है आखिरी में, because damage के पॉइंट्स नहीं मिलते, फिनिशेस के पॉइंट्स मिलते हैं। दो प्लेयर्स डाउन है जिनको रिवाइवल मिल जाएगा। hydra ने भी अपना काम किया है, 11 फिनिशेस वो निकाल चुके हैं, बट एक गाड़ी के पीछे 4 खिलाड़ी, एक नेड अगर वहां तक पहुंच जाए तो शानदार रहेगा।
वो
But spray god, that spray was amazing, that spray was everything. अब जोन की तरफ क्या वो प्रस्थान कर पाएंगे? लड़के ही जाना पड़ेगा, छुपके जाने का सवाल बनता नहीं है। क्या स्मोक्स है यहाँ पे hydra के पास?
बहुत बड़ी गलती हो सकती है विंड गॉड के द्वारा, क्योंकि hydra वो भी वहां से देख रहे हैं, रीपर उनको डाउन किया जाएगा। पेन वो आगे जाने की कोशिश करे, hydra का जो पूरा खेमा है वो आपको निकलता हुआ दिखाई देगा।
<laughs>
hydra वहां पर एक खिलाड़ी को बहुत ज्यादा डैमेज दिया गया, स्पर्श वो भी डाउन किया जाएगा पेन के द्वारा, ड्यूरा उनको भी डाउन किया गया, सिरी वो स्पॉट किए गए, स्प्रे गॉड के द्वारा समाप्त कर दिए जाएंगे। देखते ही देखते रिडेम्पशन क्रू एक आखिरी खिलाड़ी के साथ, hydra वो भी एक आखिरी खिलाड़ी स्प्रे गॉड के साथ। देखना ये कि ये जो चिकन डिनर वो किसके खाते में जा सकता है। Spray god with that molly, मुझे लगता है कि शायद यहां से कुछ और फिनिशेस वो निकाल पाए। पेन आखिरी खिलाड़ी बचे अपनी टीम से। विंड गॉड बहुत ज्यादा ओपन में, रेक्स 5 टोटल फिनिशेस उन्होंने निकाले। hydra एक और बढ़िया मुकाबला, 13 फिनिशेस और अब वो सर्कल स्प्रे गॉड के खाते में।
क्या खेल रहे हैं स्प्रे गॉड, उनके पास अब सर्कल का एडवांटेज, बट क्या विंड गॉड उनको स्पॉट कर पाएंगे? स्प्रे गॉड के पास कोई मौका नहीं है, कोई छुपने की जगह नहीं है, वो बस घास में लेटे हुए हैं। अगर उनको स्पॉट करा गया तो यहाँ पे एक इजी चिकन बन सकता है विंड गॉड ई स्पोर्ट्स के लिए। बट स्प्रे गॉड हम सब जानते हैं जो झाड़ूपन दिखाते हैं, फाइट वो करते हैं, क्या वो यहाँ पे एक 1v3 करके जा सकते हैं? नेड है आगे मैक्स के पास, मोलोटॉव्स भी आती हुई, नेड भी सही जगह पे गए, नेड सही जगह पे शायद फ्लैग लेके जाए। स्प्रे गॉड ने एक प्लेयर को डाउन किया, स्प्रे गॉड दूसरे को लेके कोशिश, बट नहीं, विंड गॉड ई स्पोर्ट्स कहां पे थे? जोन के बहुत दूर थे, वो आए बूट कैंप में, एक रिस्क लिया और जोन के रिवॉर्ड के साथ वो लेके गए एक विनर विनर चिकन डिनर।
और जिस तरीके
ये सब यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। बट इसी बीच एक बढ़िया ग्रेनेड आएगा, एक्लिप्स को वहां पे डाउन किया गया और टीम hydra एक बार फिर से मैन एडवांटेज के साथ इस फाइट में लड़ने के लिए जाएगी।
देखना ये कि क्या वो फिनिश सिक्योर कर सकते हैं। जी नहीं, गॉड बॉट को रिवाइव मिल चुका है, बट स्प्रे गॉड की बात करें वो काफी फियरलेसली आगे बढ़ रहे हैं। उनको पता है कि ग्रोइंग स्ट्रॉन्ग एक बहुत ही कन्फाइंड स्पेस के अंदर मौजूद है। स्पर्श को वहां पे डाउन किया जाएगा गॉड बॉट के द्वारा और गॉड बॉट एक बार फिर से वो एमवीपी का रोल निभाएंगे। एक क्रूशियल नॉक, और आप देखिए इस नॉक के साथ वो जो अग्रेशन आ रहा था उसको काउंटर किया गया है, रेजिस्टेंस प्रोवाइड किया गया है, साथ ही साथ वो रिवाइवल भी हो सकता है, लेकिन एक बढ़िया ग्रेनेड गॉड बॉट को डाउन किया जाएगा स्प्रे गॉड के द्वारा। एक बार फिर से इवन स्टीवन सिचुएशंस।
यहाँ पे फिर से नॉक आया गया, स्प्रे गॉड को यहाँ पे डाउन किया गया। फेथ वहां पे रिवाइवल का काम करेंगे और कल के सानो के मैप के अंदर भी फेथ थे जिन्होंने अपनी टीम को बहुत ज्यादा दूर तक लेके जाने की कोशिश करी। सेकंड पोजीशन इनफैक्ट वो लेके आए, but Hydra they want to push in, but Faith हैं और फेथ के साथ पूरी होप है।
oh
डुओरा अब वो भी अटैक करना चाहते हैं, बट क्या फेथ अपनी डीबीएस के साथ एक और करिश्मा करेंगे? वो नेट सही जगह जाना चाहिए था, वो नेट सही जगह गया नहीं। डुओरा एचपी सबकी धीरे धीरे कम होती, बट फेथ को भी डाउन किया जाएगा। स्पार्की अब बचे हैं, क्या स्पार्की अपनी पार्की नजरों के साथ कुछ कमाल करेंगे? अभी के लिए स्थिर हैं, बाहर हैं, बट hydra रीसेट होते ही आपको नजर आएगी।
जी हाँ, स्पार्की की बात करें वो थोड़ा आगे की तरफ गए जरूर से है। स्टार बॉय की बात करें मीनवाइल वो रिवाइवल दे रहे हैं और स्पार्की आखिरी खिलाड़ी बचे हुए हैं, ऐसे में वो रिवाइवल उनको बिल्कुल भी एग्जीक्यूट करवाने देना चाहिए नहीं। ये grenade it might be possible कि वो एक कनेक्शन बना पाए, बट जी नहीं, ग्रोइंग स्ट्रॉन्ग थोड़ी मुश्किल है, बट टीम hydra क्या बेहतर गेम प्ले, और ये ग्रेनेड वो final nail in the coffin आएगा स्टार बॉय की साइड से।
वाओ।
ग्रोइंग स्ट्रॉन्ग का एलिमिनेशन देखने को मिलता हुआ टीम hydra 4 फिनिशेस के साथ यहाँ।
एंड गाइस, कास्टर एंकी बॉट भी टीम hydra के गेम प्ले से काफ़ी इंप्रेस हुए। देखिए उन्होंने क्या कहा।
hydra ने भी कंसिस्टेंसी अपनी दिखाई है, आप जितनी तारीफ करें वो कम रहने वाला है। और मेरे को लगता है hydra, रेवनेंट, ग्रोइंग स्ट्रॉन्ग, ये कुछ नाम ऐसे अब हो चुके हैं जिनको आप मान लीजिए कि हाँ ये तो आपको फाइनल्स की तरफ जाते हुए नजर आने ही वाले हैं। साथ ही साथ आप टीम ब्लाइंड का भी उसमें नाम जोड़ सकते हैं। तो ये 4-5 नाम जो मेरे को लग रहा है अभी से ही कि हाँ ये फाइनल्स में तो जा।
सो गाइस, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Hail hydra.